सुमित एक सैलरीड एम्प्लॉय है, उसने अपना I T R one जो कि सैलरी से रिलेटेड इनकम को दिखाते हैं, फाइनेंशियल ईयर 21-22 का 11 जुलाई 2022 को फाइल किया, जिसके अंदर उसने सैलरी की इनकम दिखाई तेईस लाख छिहत्तर हज़ार रुपए। लेकिन इसी के साथ साथ उसने अलाउंस और डिडक्शन इस तरीके से क्लेम किए, एल टी ए का thirty five thousand rupees, section ten fourteen का four lakh thirty five thousand rupees, again section ten fourteen में one lakh ninety thousand rupees, और इसी के साथ साथ उसने एच आर ए क्लेम किया two lakh fifty thousand rupees का। फिर उसने क्लेम किया अपनी एटीसी की डिडक्शन जो कि कुछ इस तरीके से one lakh fifty thousand rupees की एटीसी में, एटीसीसीडी में फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ की और एटीडी में मैक्सिमम क्लेम किया सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का। सुमित को दो लाख पचास हज़ार रुपये का रिफंड भी आ गया। ग्यारह जुलाई 2022 को रिटर्न फाइल की थी, सुमित ने अपना रिफंड एंजॉय किया। लेकिन ऑल ऑफ सडन क्या हुआ, सुमित को एक नोटिस आया वन थर्टी थ्री सिक्स के अंदर। वन थर्टी थ्री सिक्स के अंदर जो भी सुमित ने I T R one में अपने फाइनेंशियल ईयर इक्कीस बाईस के अंदर रिटर्न क्लेम डिडक्शन ली थी, उसका उन्होंने बोला कि डॉक्यूमेंट्री एविडेंस बताइए, और उसी के साथ साथ उन्होंने डिडक्शन का नेचर भी दिया और अमाउंट भी दिया। तो दो लाख पचास हज़ार अगेन एच आर ए का कंसोलिडेटेड डिडक्शन छः लाख उनतीस हज़ार दस चौदह की, एल टी ए की थर्टी फाइव थाउजेंड, उसी के साथ साथ जो उसकी जेन्युइन डिडक्शन थी उसके लिए भी उन्होंने डॉक्यूमेंट्री एविडेंस मांगे one lakh fifty thousand A T C का, A T D seventy five thousand rupees. ये उन्होंने बोला कि आप ऑनलाइन नोटिस ऑनलाइन सबमिट कीजिए, और इसका उन्होंने डेट भी दिया कि आपको सात आठ दो हज़ार तेईस से पहले पहले इसका सबमिशन करना है। फ्रेंड्स, अब बात आती है यहाँ पर। फ्रेंड्स, अगर वन थर्टी थ्री सिक्स का नोटिस आता है और आपने जो डिडक्शंस क्लेम की है वो उसके सारे डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, तो आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऑनलाइन आपको इसका रिप्लाई करना है। ऑनलाइन रिप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है कि जो नोटिस आया है उस पर क्लिक करना है, रेस्पॉन्स सबमिट करना है। वहाँ पर आपको बताना है कि आपके कौन-कौन से एनेक्सर आप सबमिट कर रहे हैं, और अकॉर्डिंगली वहाँ पर एक चेक बॉक्स आएगा उन डॉक्यूमेंट के लिए, उनको टिक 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 करके आपको उसमें अपलोड करना है। वन थर्टी थ्री सिक्स का नोटिस होता है कि आपसे वो इन्फॉर्मेशन मांगी गई है। अगर आप इसका रिप्लाई नहीं करते हैं तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं? इसके कॉन्सिक्वेंसेस ये हो सकते हैं कि आपने जो डिडक्शन क्लेम की है आप उसका एक्सप्लेन नहीं कर पाए, तो ये अनएक्सप्लेन्ड नेचर में चला जाएगा, जिसके अंदर असेसिंग ऑफिसर को पावर आ जाएगी कि वो बेस्ट जजमेंट के बेसिस पर आपको टैक्स लगा सकता है, और इसी के साथ साथ पेनल्टी के प्रोविजन भी अट्रैक्ट हो जाएंगे। फ्रेंड्स, बात ये आती है कि ये कितने सालों के लिए इस प्रकार के नोटिस आ सकते हैं, तो उसके लिए हमको देखना होगा 148 सेक्शन। 148 सेक्शन बोलता है कि असेसिंग ऑफिसर तीन प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर के केसेस को रीओपन कर सकता है। वहीं उसको पावर दी गई है 148 ए, जिसमें वो बोलता है कि अगर उसको लगता है कि इनकम जो दिखानी चाहिए थी वो 50 लाख रुपए से ज़्यादा है, वो नहीं दिखाई गई है, या एक्सपेंस जो नहीं क्लेम करने चाहिए थे वो 50 लाख रुपए से ज़्यादा है, और क्लेम कर लिए गए हैं तो 50 लाख रुपए के ऊपर ज़्यादा होने पर उसको 10 साल की पावर आ जाती है। लेकिन कुछ केसेस में ऐसा देखा जा रहा है कि दस दस, पंद्रह पंद्रह, बीस बीस हज़ार रुपए की इनकम या एक्सपेंस क्लेम कर लिया गया है ज़्यादा, उसके भी नोटिस आ रहे हैं और आठ आठ, नौ नौ साल पुराने केसेस रीओपन हो रहे हैं। फ्रेंड्स, ये ऐसा नोटिस देखते ही असेसिंग ऑफिसर के मन में एक डर आ जाता है। अब उसको समझ में नहीं आता कि इस तरीके का नोटिस रिप्लाई कैसे करे। अगेन मैं बोलता हूँ कि अगर सारे डॉक्यूमेंट्री एविडेंस हैं तो सिंपली आप उसका ऑनलाइन रिप्लाई कर दीजिए। अगर सारे डॉक्यूमेंट्री एविडेंस नहीं है तो आपके सामने अब दो ऑप्शन आएँगे। पहला ऑप्शन है कि UPDATED RETURN. UPDATED RETURN कब होता है कि जब आपकी रिवाइज रिटर्न फ़ाइल करने की टाइम चली गई है। इस केस में क्या था कि फाइनेंशियल ईयर इक्कीस बाईस था, जिसका रिवाइज रिटर्न फ़ाइल करने का टाइम जो था वो इकतीस बारह दो हज़ार बाईस था, वो चला गया है। अब इस केस में क्या है कि एसएससी को UPDATED RETURN फ़ाइल करना है। सबसे पहले दो चीज़ें और देख लेते हैं कि ये जो नोटिस आएगा इसका हमको पता कैसे चलेगा। तो जब भी आप लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद में पेंडिंग एक्शन वाला जो टैब है उस पर क्लिक करके आपको देखना है ई प्रोसीडिंग। ई प्रोसीडिंग में देखेंगे तो यहाँ पर आपको वो नोटिस पता चला जाएगा। जैसे ही आप UPDATED RETURN फ़ाइल करेंगे तो UPDATED RETURN जो होती है वो ऑफलाइन फ़ाइल होती है। ऑफलाइन फ़ाइल करने के लिए आपको INCOME TAX पोर्टल की साइड पे आना है, यहाँ पर डाउनलोड में जाना है। लॉगिन करेंगे तो डैशबोर्ड पर डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा। जो भी असेसमेंट ईयर के लिए आप UPDATED RETURN फ़ाइल कर रहे हैं उस पर क्लिक करना, I T R one आपको दिखेगा या जो भी आपकी I T R है उसको देख के यूटिलिटी एक्सेल बेस्ड डाउनलोड कर लेना। फ्रेंड्स, इसको जब डाउनलोड करते हैं तो जैसे आप इसको ओपन करेंगे तो ये आपसे डिमांड करेगा कि एक जेसन फ़ाइल दीजिए। बेसिकली जेसन फ़ाइल क्या होती है कि जब आप अपनी ओरिजिनल रिटर्न फ़ाइल करते हैं तो उस ओरिजिनल रिटर्न को ई फ़ाइल में, INCOME TAX RETURN फ़ाइल में, व्यू फ़ाइल रिटर्न में देखने जाएँगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड जेसन। इस डाउनलोड जेसन को आपको डाउनलोड कर लेना है और जैसे ही आप ऑफलाइन यूटिलिटी को ओपन करेंगे, ऑफलाइन यूटिलिटी ओपन होते ही आपसे ये मांगेगी कि जेसन फ़ाइल दीजिए, तो उस जेसन फ़ाइल को आपको यहाँ पे इंपोर्ट करना है। इंपोर्ट करने से होगा क्या कि जो आपने ओरिजिनल रिटर्न फ़ाइल करी थी उसकी डेटा यहाँ पर आ गई है। अब आपको दो काम करना है, ये filed in response to notice है, इस पर क्लिक करके अप्रोप्रिएट सेक्शन सेलेक्ट करना है। वन थर्टी नाइन एट आएगा, जो अभी मेरे केस में नहीं आ रहा है क्योंकि मेरे को ऐसा नोटिस नहीं मिला है। फिर आपने जो भी एक्स्ट्रा डिडक्शन क्लेम किए या जो भी इनकम आपने नहीं दिखाई है, इसको गो थ्रू करके आपको उसको मेंशन करना है और जो आपका एक्स्ट्रा टैक्स बन रहा है उसको आपको पेमेंट करना है। ये तो बात हो गई UPDATED RETURN जब आपकी रिवाइज रिटर्न फ़ाइल करने की टाइम चले गई। अब बात करते हैं रिवाइज रिटर्न की। फ्रेंड्स, ध्यान दीजिए कि रिवाइज रिटर्न जो है वो कब फ़ाइल होती है। अब जैसे मार्च 2023 है, मार्च 2023 की रिटर्न को हमने फ़ाइल कर दिया बिफोर जुलाई 2023, जो उसकी ड्यू डेट थी। इस केस में हम रिटर्न को अब रिवाइज कर सकते हैं। रिवाइज क्यों करेंगे? जैसे अभी हम लोगों ने देखा कि अगर हमने कोई डिडक्शन फेक क्लेम कर लिया और हमको अब रियलाइज होता है कि उसको हमको करेक्ट करना है या कोई इनकम जो हमसे छूट गई है उसको वापस से हमको दिखाना है, तो इस केस में रिवाइज रिटर्न फाइल करते हैं। रिवाइज रिटर्न फाइल करने की जो लास्ट डेट है फॉर फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस इकतीस बारह दो हज़ार तेईस है। मोड ऑफ फाइलिंग ऑनलाइन होगा। आप कितनी बार भी अपनी रिटर्न को रिवाइज कर सकते हैं जो आपने बिफोर ड्यू डेट फाइल की है ओरिजिनल रिटर्न। इसके लिए कोई भी एक्स्ट्रा पेनल्टी नहीं देनी है। जब भी रिवाइज रिटर्न फाइल करोगे तो सेक्शन 139(5 सेलेक्ट करना है। ये कहाँ पे सेलेक्ट करना है? ये आपको सेलेक्ट करना है, ये आपको सेलेक्ट करना है। आप जब लॉगिन कर लेते हैं, लॉगिन करने के बाद में जो आप नॉर्मल रिटर्न फाइल करते हैं वैसे प्रोसीजर में आना है। फिर पर्सनल इन्फॉर्मेशन में जाके यहाँ पर फाइलिंग सेक्शन जो है उसके अंदर आपको 139(5 सेलेक्ट करना है। 139(5 जैसे ही आप सेलेक्ट करोगे तो दो ऑप्शन आपके अनेबल हो जाएंगे। पहला, इसमें आपको क्या डालना है कि जो ओरिजिनल रिटर्न है उसका एक्नॉलेजमेंट नंबर इसमें आपको डालना है और वो ओरिजिनल रिटर्न आपकी कब फाइल हुई थी उसका डेट यहाँ पर डालना है। फ्रेंड्स, यहाँ पर डालने के बाद में जो प्रोसेस है वो नॉर्मल प्रोसेस है, उसमें कोई चेंज नहीं है। अब बात करते हैं तीसरी रिटर्न की। तीसरी रिटर्न होती है हमारी बिलेटेड रिटर्न। बिलेटेड रिटर्न का मतलब होता है कि जो आपकी ओरिजिनल रिटर्न थी उसको आपने बिफोर ड्यू डेट फाइल नहीं किया, लेकिन आपको वो फाइल करनी है, उस पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर की रिटर्न फाइल करनी है, जैसे मार्च 2023 की रिटर्न फाइल करनी है। तो इसकी भी लास्ट डेट इकतीस बारह दो हज़ार तेईस है। इसका भी मोड जो है ऑनलाइन ही है। इसके लिए पेनल्टी आपको लगेगी अगर आपकी G T I gross total income पाँच लाख से कम है तो एक हज़ार रुपये की पेनल्टी, और अगर पाँच लाख से ज़्यादा है तो पाँच हज़ार रुपये की पेनल्टी। इसके लिए भी सेक्शन जो है वन थर्टी नाइन फोर का ही आपको करना है, सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर अगेन हम आएंगे, सेम प्रोसीजर है जो ओरिजिनल रिटर्न फाइल करते हैं वैसा ही, बस सेक्शन जो है one thirty nine four select करना है। अब यहाँ पर आपको कोई भी ओरिजिनल रिटर्न का एक्नॉलेजमेंट नंबर और डेट नहीं डालने की जरूरत है, क्योंकि ओरिजिनल रिटर्न तो फाइल हुई नहीं है। ये बात हो गई हमारी बिलेटेड रिटर्न की। अब एक और रिटर्न आती है जिसे हम बोलते हैं डिफेक्टिव रिटर्न। डिफेक्टिव रिटर्न कब फाइल करनी पड़ती है? जब हमने ओरिजिनल ड्यू डेट पर अपनी रिटर्न को रिवाइज कर, फाइल कर दिया है, लेकिन हमने उसमें उस, कुछ ऐसे डेटा है, ऐसी इनकम है जिसको शो नहीं किया है और वो हमारे ट्वेंटी सिक्स ए एस या ए I S में रिफ्लेक्ट हो रही है, या हमने उसके अकॉर्डिंगली टी डी एस तो डिडक्ट, टी डी एस तो क्लेम कर लिया लेकिन उसके सामने इनकम नहीं दिखाई है, तो इस केस में डिफेक्टिव रिटर्न का नोटिस आता है, तो हमें डिफेक्टिव रिटर्न का रिटर्न फाइल करनी पड़ती है। इसका जो लास्ट डेट होता है एज पर नोटिस होती है। अब ये भी मोड ऑफ फाइलिंग है वो ऑफलाइन ही होगी। इसमें भी आप आप कितनी बार डिफेक्टिव रिटर्न भर सकते हैं, तो जितनी बार आपको नोटिस आता है उतनी बार आप भर सकते हैं। इसमें कोई एक्स्ट्रा पेनल्टी देने की जरूरत नहीं है। ध्यान रखिए कि जो इसका सेक्शन है वो वन थर्टी नाइन नाइन है। तो जो अभी हम लोगों ने ऑफलाइन यूटिलिटी में देखा था वहां पर आपको सेक्शन सेलेक्ट सेक्शन करना है और यहाँ पर वन थर्टी नाइन नाइन का जो है वो सेक्शन आपको ले लेना है। उसी के बाद में जो ओरिजिनल रिटर्न है उसका एक्नॉलेजमेंट नंबर और उसकी डेट और इसी के साथ साथ जो नोटिस आया है उसकी डेट और उसका डिन नंबर यहाँ पर भरना है। इस तरीके से ये चार रिटर्न होती है इनकम टैक्स के अंदर। मैं आपको स्टिल सजेस्ट करूंगा कि अगर आपने मार्च 2023 की रिटर्न फाइल करते समय कुछ एक्स्ट्रा डिडक्शन क्लेम के लिए है, या आपने कुछ इनकम जो आपको दिखानी चाहिए थी नहीं दिखाई है, आपके twenty six A S A I इसमें आ रही है। फ्रेंड्स, मैं बोलूँगा कि आप अपनी रिटर्न को रिवाइज कर दीजिए, नहीं तो इस तरीके के नोटिस आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि इनकम टैक्स का जो एल्गोरिदम है, जो टेक्निक टेक्निकली इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो बहुत साउंड हो चुका है, वो हर एक चीज़ को पकड़ लेता है। तीन साल तक के केस आपके रीओपन हो सकते हैं इस एक छोटी सी मिस्टेक की वजह से। सो, मैं तो आपको यही बोलूँगा कि रिटर्न को करेक्ट फाइल कीजिए, डिडक्शन को करेक्ट क्लेम कीजिए और इनकम भी करेक्ट दिखाइए। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। टिल then जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।